दोस्तों एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। जैसा कि सभी लोग को पता है फ्रेंड्स कि आपका जो फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है 20 दिसंबर को होने वाला है। तो अगर फ्रेंड्स आप इस बार फॉरेस्ट गार्ड का फॉर्म भरे हैं और आपका एग्जाम है फ्रेंड्स, तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें फ्रेंड्स, क्योंकि कंटिन्यू अब आपको एग्जाम तक फ्रेंड्स कम से कम प्रत्येक दिन एक प्रैक्टिस सेट, महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहले थोड़ा सा देख लेते हैं फ्रेंड्स कि आपका जो फॉरेस्ट गार्ड में है उसमें किस तरह से प्रश्न पूछा जाएगा और नेगेटिव मार्क्स क्या रहेगा इसके बारे में। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद में हम लोग प्रैक्टिस सेट देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका प्रथम चरण में आवेदन लिखित परीक्षा के बारे में कैसा था यह है फ्रेंड्स। दूसरा चरण में आपका देखिए है बताया गया है प्रश्न पत्र कैसे होंगे। तो देखिए जो आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम होने वाला है उसमें दो घंटों का एक प्रश्न पत्र में चार भाग में कुल सौ प्रश्न होंगे। आपका जो फ्रेंड्स दो घंटे का समय मिलेगा फ्रेंड्स और एक प्रश्न पत्र रहेगा, उसमें टोटल कितने भाग रहेंगे तो चार भाग रहेंगे जिसमें सौ प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दे होगा। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, सुनिएगा फ्रेंड्स कि एक प्रश्न का कितना अंक दिया जाएगा, चार अंक दिया जाएगा। भाग एक में क्या रहेगा फ्रेंड्स, भाग एक में तीस प्रश्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय राजतंत्र और शासन एवं आर्थिक और सामाजिक विकास से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। तीस प्रश्न आपका हो गया। एक तरह से फ्रेंड्स आपका सिलेबस दिया हुआ है, इसी के हिसाब से मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगा। दूसरा भाग में है फ्रेंड्स क्या है, दूसरा भाग में पच्चीस प्रश्न होंगे, वो दसवीं कक्षा स्तर के आधारभूत संख्यन आंकड़ों का निर्वाचन, आंकड़ों की पर्याप्त तार्किक कौशल एवं विश्लेषणात्मक क्षमता एवं सामान्य सामान्य मानसिक योग्यता आदि से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि आपको मैथमेटिक्स और रीजनिंग से संबंधित आपको कुछ पच्चीस प्रश्न पूछे जाएंगे। भाग तीन में फ्रेंड्स पच्चीस प्रश्न होंगे, उसमें आपको सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, पारिस्थितिकी, जैव विविधता और जलवायु परिवर्तन संबंधी सामान्य मुद्दे से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि आपको फॉरेस्ट गार्ड का ये वैकेंसी है फ्रेंड्स, तो इसमें आपको पर्यावरण से, पारिस्थितिकी तंत्र से, जैव विविधता से प्रश्न पूछा जाएगा। कितना, पच्चीस प्रश्न। भाग चार में क्या है फ्रेंड्स, भाग चार में है बीस प्रश्न हिंदी भाषा का ज्ञान से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। इसका उद्देश्य हिंदी भाषा में अपने विचारों को सही रूप में प्रकट करना तथा गंभीर तर्कपूर्ण गद्य को पढ़ने और समझने की योग्यता की परीक्षा करना होगा। यानी हिंदी से आपको बीस प्रश्न पूछे जाएंगे। तो मेरे ख्याल से फ्रेंड्स <clears throat> आपको सिलेबस पता चल गया होगा, इसी हिसाब से मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगा। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, सौ प्रश्न होंगे और एक प्रश्न में कितना अंक दिया जाएगा, चार अंक दिया जाएगा। अब देखिए नेगेटिव मार्किंग के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स आपका लिखा हुआ है ऋणात्मक अंकन में क्या है कि उम्मीदवार द्वारा सभी गलत उत्तरों के लिए निम्न प्रकार ऋणात्मक अंक दिए जाएंगे। किस तरह से कि प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए चार विकल्प हैं। उम्मीदवार द्वारा प्रत्येक प्रश्न के लिए दिए गए गलत उत्तर के लिए उस प्रश्न हेतु दिए जाने वाले अंकों का एक तिहाई यानी वन थर्ड, ठीक है, दंड रूप में काटा जाएगा। कितना काटा जाएगा फ्रेंड्स? वन एक तिहाई। फिर यदि उम्मीदवार एक से अधिक उत्तर देता है तो उसे गलत उत्तर माना जाएगा, चाहे दिए गए उत्तरों में से एक ठीक ही क्यों ना हो, और प्रश्न के लिए क्रमांक क के अनुसार ही दंड होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको एक ही को टिक करना है फ्रेंड्स, एक ही को, दो को नहीं चुनना है, एक ही ऑप्शन को चुनना है। फिर यदि प्रश्न को खाली छोड़ दिया गया है अर्थात उम्मीदवार द्वारा कोई उत्तर नहीं दिया गया है तो उस प्रश्न के लिए कोई दंड नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, यानी खाली छोड़ दें तो फिर उसमें कोई दंड नहीं होगा। अब उसके बाद में फ्रेंड्स आपका ओ एम आर सीट के बारे में लिखा है कि लिखित परीक्षा में अभ्यर्थी ओ एम आर आधारित उत्तर पुस्तिका पर वांछित सूचनाओं यथा रोल नंबर, प्रश्न पुस्तिका नंबर, अनुच्छेद लेखन तथा हस्ताक्षर की प्रविष्टि दिए गए आवश्यक निर्देशों के अनुसार करेंगे। उत्तर पुस्तिका ओ एम आर पर वांछित अनिवार्य जानकारी नहीं भरने अथवा गलत प्रविष्टि करने की स्थिति में अभ्यर्थी स्वतः रद्द समझी जाएगी एवं उनके उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। इसके लिए पार्षद जिम्मेदार नहीं होगा। यानी कि ओ एम आर सीट है फ्रेंड्स, आपको सही सही ढंग से भरना है। तो फ्रेंड्स अगर फॉरेस्ट गार्ड का आप फॉर्म भरे हैं, एग्जाम देने वाला है फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल से जरूर जुड़े रहे फ्रेंड्स। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो एक तरह से फ्रेंड्स आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कितना प्रश्न पूछा जाएगा और इसका सिलेबस क्या है, सभी हम लोग देख लिए। चलिए फ्रेंड्स अब आगे देखते हैं फ्रेंड्स। तो आज हम लोग इस वीडियो में फ्रेंड्स देखिए क्या देखने वाले हैं कि बिहार सामान्य ज्ञान को देखने वाले हैं। तो बिहार सामान्य ज्ञान से देखिए आपको फॉरेस्ट गार्ड में प्रश्न अवश्य पूछा जाएगा फ्रेंड्स। तो बिहार सरकार द्वारा आयोजित विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नोत्तर, यानी बिहार सरकार द्वारा जो विभिन्न प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा गया हुआ है फ्रेंड्स, जैसे बिहार पुलिस हुआ है, सचिवालय हुआ है और जो भी हुआ है, फॉरेस्ट गार्ड हुआ है, तो उसमें बिहार सामान्य ज्ञान से जो प्रश्न पूछा गया उसी का संग्रह है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है फ्रेंड्स। यह आपको बिहार पुलिस के साथ साथ सिपाही जो ड्राइवर है उसके के साथ साथ फ्रेंड्स जो भी बिहार का एग्जाम है सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, तो इसको जो आप जरूर देखिएगा। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग 120 प्रश्न को कवर करने वाले हैं, वन लाइनर प्रश्न है फ्रेंड्स, सब संग्रह है। और नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स आपको 120 प्रश्न और है उसको संग्रह कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें और फ्रेंड्स दोस्तों में शेयर जरूर करें, और वीडियो को अच्छा लगे फिर वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, हम ध्यानपूर्वक सुनते चलेगा फ्रेंड्स, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सभी है जो पूछा हुआ प्रश्न है। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि बिहार सरकार द्वारा आयोजित विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नोत्तर, और सभी है जो बिहार सामान्य ज्ञान से लिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स पहला प्रश्न क्या है, सब ध्यान से देखते चलेगा फ्रेंड्स।
इसका पीडीएफ अगर चाहिए फ्रेंड्स तो हमें कमेंट करके बताइएगा, तो नीचे डिस्क्रिप्शन है फ्रेंड्स, उसमें मैं अपने वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, वहां पर आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला पॉइंट आपका ध्यानपूर्वक देखिएगा कि लॉर्ड सच्चिदानंद सिन्हा ने 1921 में किस राज्य के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया? तो कहाँ से दिया था फ्रेंड्स? बिहार और उड़ीसा से त्यागपत्र दिया था। एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना फ्रेंड्स, सबको ध्यानपूर्वक सुनते चलना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट यह वीडियो आपके लिए है। दूसरा है फ्रेंड्स, बिहार में उद्योगों का कमिश्नर दफ्तर स्थित है। तो बिहार में उद्योगों का कमिश्नर दफ्तर कहाँ स्थित है? तो पटना में स्थित है। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, उत्तर बिहार प्रसिद्ध है। तो उत्तर पर बिहार है जो किसके लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड्स? तो बाढ़ के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए बाढ़ आता है फ्रेंड्स तो बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को कहा जाता है। कोसी नदी से उत्तर बिहार में बहुत बाढ़ आता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उत्तर बिहार किस लिए प्रसिद्ध है? तो बाढ़ के लिए। अगला पॉइंट है, बिहार राज्य विभाजन के पूर्व में का पूर्व में औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण थे। तो जब विभाजन नहीं हुआ था फ्रेंड्स तो उसके पहले तो पटना, दरभंगा एवं मुजफ्फरपुर। चलिए अगला पॉइंट है फ्रेंड्स आपका कि बिहार की उस योजना का नाम बताएं जो निर्यो निर्यातोन्मुखी इकाइयों की स्थापना के लिए अपेक्षित उच्च स्तरीय अवसंरचनात्मक सुविधाओं के निर्माण पर ध्यान देती है। तो उसका नाम क्या है फ्रेंड्स? इंटीग्रेटेड इन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, जिसे शॉर्ट में क्या कहते हैं? आई I D. ठीक है फ्रेंड्स, देखिए ये सब प्रश्न है जो पूछा हुआ है, बिहार के एग्जाम में ही पूछा हुआ है फ्रेंड्स, इसलिए सबको एक बार जरूर रिवीजन कर लें। अगला पॉइंट है, किनके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? तो किनके प्रयत्न से बिहार प्रांतीय का दूसरा कांग्रेस अधिवेशन हुआ था? श्री दीपा नारायण सिंह के प्रयास से। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक थे। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। तो बिहारी जो समाचार पत्र है इसके संपादक कौन थे? तो बाबू महेश्वर प्रसाद इसके संपादक थे। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है बिहार में यद्यपि जमींदारी सर्वाधिक रूप से उन्नीस सौ बावन में हटा दी गई थी, तथापि भू नियंत्रण का सामाजिक आधार किसके हाथों में रह गया था? तो पर, प्रधान जाति के हिंदू के हाथों में रह गया था। अगला प्रश्न है, मौर्यकालीन हिनयान गुफाएं स्थित है। तो मौर्यकालीन हिनयान गुफाएं आपको राजगीर की पहाड़ी पर स्थित है। अगला पॉइंट है कि गया षड्यंत्र केस किस वर्ष में हुआ था? तो गया षड्यंत्र केस आपको जनवरी 1933 में हुआ था। अगला पॉइंट है, 6 नवंबर 1942 को हजारीबाग जेल से भाग निकलने वाले तीन राष्ट्रीय नेता कौन-कौन थे? तो योगेंद्र शुक्ल, जयप्रकाश नारायण और गुलाबी सोनार थे। फिर से सुनिए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है कि 6 नवंबर 1942 को हजारीबाग जेल से भाग निकलने वाले तीन राष्ट्रीय नेता कौन-कौन थे? तो ये योगेंद्र शुक्ल, जयप्रकाश नारायण और गुलाबी सोनार थे। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, 1930 में पटना स्वदेशी लीग की अध्यक्ष अध्यक्षता की किसने की थी? तो देखिए फ्रेंड्स 1930 में पटना स्वदेशी लीग की अध्यक्षता जो है सर अली इमाम ने की थी। अगला पॉइंट है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो बिहार से थे फ्रेंड्स। अगला पॉइंट है, पटना के सुपर थर्टी कोचिंग इंस्टीट्यूट के निर्देशक का क्या नाम है, जहां के सभी 30 उम्मीदवारों ने 2009 I I T J double E की परीक्षा पास की थी? तो उसका नाम क्या था फ्रेंड्स, निर्देशक का क्या नाम है? तो आनंद कुमार। सुपर थर्टी जो इंस्टीट्यूट है फ्रेंड्स कोचिंग सेंटर, उसका जो निर्देशक थे उनका नाम क्या है? आनंद कुमार। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि वह व्यक्ति जिसने स्लम डॉग मिलीनियर मिलीनेयर फिल्म के निर्माताओं के विरुद्ध उसके गीत दर्शन को घनश्याम को सूरदास से जोड़ने के कारण पटना की एक अदालत में एक केस दायर किया, तो कौन था फ्रेंड्स? गोपाल सिंह नेपाली। अगला है, बिहार में जिले कितने हैं? तो बिहार में टोटल 38 जिले हैं। डांस शैली मुख्यतः बिहार से जुड़ी हुई है, तो क्या है? लगोई। डांस शैली मुख्यतः बिहार से जुड़ी हुई है, तो कौन है? लगोई। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि एक प्रशासनिक इकाई के रूप में बिहार का बंगाल में विलय किया गया था, तो प्रशासनिक इकाई के हिसाब से उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में किया गया था। अगला है, बिहार में रोहतास के किले का निर्माण करवाया था, तो बिहार में जो रोहतास के किला उसका निर्माण किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, सभी प्रश्न है जो बिहार के परीक्षा में पूछा हुआ उसी का संग्रह है, इसलिए सभी प्रश्न को याद जरूर कर ले फ्रेंड्स। अगला है, वह खनिज जिसका बिहार एकमात्र उत्पादक है, तो पाइराइट का उत्पादक है। अगला है, बिहार का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन है? तो बिहार का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला भभुआ है। अगला है, बिहार में सवाना वनस्पति पाई जाती है, तो बिहार में जो सवाना वनस्पति है आपका पश्चिम चंपारण में पाई जाती है। बरौनी तेल शोधक कारखाना स्थापित हुआ था, कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में बरौनी तेल शोधक कारखाना स्थापित हुआ था। अगला है, बी ई बी का अर्थ क्या होता है? तो बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होता है। ठीक है फ्रेंड्स, बी ई बी का फुल फॉर्म क्या होगा? बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट आपका बिहार की प्राचीन यूनिवर्सिटी है, तो नालंदा विश्वविद्यालय है जो बिहार का प्राचीन यूनिवर्सिटी है। उन्नीस सौ बयालीस तैंतालीस की क्रांति के संदर्भ में ग्यारह अगस्त का सचिवालय गोलीकांड कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? ये पटना में हुआ था। अगला पॉइंट है, अप्रैल उन्नीस सौ आठ के मुजफ्फरपुर बम कांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे? तो प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ आठ ईस्वी में किंग्सफोर्ड पे बम फेंके थे।
चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं कि गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में प्रारंभ किया था। तो कहाँ से किया था? तो चंपारण से। कब किए थे फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है, तो षष्ठम पीढ़ी का है। जगदीशपुर के वह व्यक्ति जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था, तो जगदीशपुर से कौन किया था फ्रेंड्स? कुंवर सिंह ने नेतृत्व किया था। अगला पॉइंट है आपका कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। कब की थी फ्रेंड्स? तो 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। याद रखिएगा, सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान कब की? तो 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में। अगला पॉइंट है, प्रभावती देवी कहाँ की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? तो प्रभावती आपका पटना की थी। 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में रखा गया था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बांकेपुर जेल में रखा गया था। अगला पॉइंट है, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े हुए थे? तो सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े हुए थे। पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे, ये भी पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो उदयन को पाटलिपुत्र के संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है, बिहार एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की संयुक्त सिंचाई परियोजना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए गंडक परियोजना है जो संयुक्त रूप से आपका बिहार और उत्तर प्रदेश की परियोजना है। अगला पॉइंट आपका बिहार के, बिहार के इतिहास में पहली बार किसके द्वारा राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया था? तो सुशील मोदी के द्वारा किया गया था। बिहार के इतिहास में पहली बार किसके द्वारा राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया था? तो सुशील मोदी के द्वारा। अगला पॉइंट है, वर्तमान में बिहार में संपत्ति का मुख्य स्रोत क्या है? तो बिहार में मुख्य स्रोत है संपत्ति का जो कृषि है। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि बिहार में ज़्यादा उद्योग धंधा नहीं है, यहाँ के अधिकतर लोग हैं जो कृषि कार्य से जुड़े हुए हैं। अगला पॉइंट है, विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप कहाँ स्थित है? तो विश्व शांति स्तूप आपको राजगीर में स्थित है। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो लिच्छवी के द्वारा स्थापित किया गया था। अगला पॉइंट है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया था? तो इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार जो नियुक्त किया था उसका नाम है मलिक जानी। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ट की हत्या का प्रयास कब किया गया? तो अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स उन्नीस सौ आठ ईस्वी में मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ट की हत्या का प्रयास किया गया था। अगला है, चंपारण नील आंदोलन का राष्ट्रीय नेता कौन थे? तो महात्मा गांधी उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। अगला पॉइंट है, बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण था। तो बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण क्या था? तो भू राजस्व का राजस्व निर्णय करना। अगला पॉइंट है, नदियों का वह समूह जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती है, तो कौन कौन है फ्रेंड्स? तो कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। ठीक है फ्रेंड्स, नदियों का वह कौन सा समूह है जो उत्तर प्रदेश के बीच सीमा, बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाती है? तो कर्मनाशा नदी, गंडक नदी और घाघरा नदी। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत हुआ था। तो 20 जून अठारह सौ अंठावन ईस्वी को आपको वीर कुंवर सिंह की मृत्यु हो गई थी, देहांत हो गया था। अगला पॉइंट है, बिहार के वह क्रांतिकारी जिसने सितंबर 1928 में Hindustan socialist republican Republican army की बैठक में भाग लिया था, तो कौन था फ्रेंड्स? तो फणींद्र नाथ घोष। फिर से सुने फ्रेंड्स कि बिहार का वह क्रांतिकारी जिसने 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक हुई थी, उसमें भाग किसने लिया था? तो फणींद्र नाथ घोष ने भाग लिया था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि वो बिहार का वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था, तो 1922 में आपका कांग्रेस का अधिवेशन गया में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका जो अध्यक्षता किसने किया था? तो चित्तरंजन दास ने किया था, ये भी याद रखिएगा। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं, ये भी देखिए बहुत बार बिहार के एग्जाम में पूछा गया है। जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है। उसके बाद में है फ्रेंड्स, चीनी यात्री हेनसांग किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था। अगला है, दो बार लगातार राष्ट्रपति रहे थे, तो बिहार के कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे। अगला है, बिहार महान धार्मिक केंद्र है, सिख, तो कौन कौन सा धर्म का है फ्रेंड्स? तो सिख धर्म का है, जैन एवं बौद्ध धर्म धर्मावलियों के है। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिए डेट के साथ। तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार है जो झारखंड है जो बिहार से पृथक हुआ था। अगला पॉइंट है, बिहार में विश्वविद्यालय है, तो बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितना है? तो 12 है। बिहार की पेंटिंग विद्या क्या है? तो मधुबनी है जो पेंटिंग विद्या है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, बिहार विधानसभा में सदस्य कितने हैं? तो बिहार विधानसभा में टोटल सदस्यों की संख्या 243 है। अगला, बिहार में महात्मा गांधी के पूर्व सापेक्ष राष्ट्रीय सक्रिय की अनुपस्थिति अभाव में देखी जा सकती है, तो क्या रचनात्मक क्षेत्रीय अधिकार के रूप में। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में बड़े जमींदारों की राजनीतिक शक्ति बचाने का माध्यम क्या था? तो आर्थिक स्थिति था। अगला पॉइंट है, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन हुआ था, तो बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन मार्च उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। अगला, बिहार में वह नदियां जो गंगा अथवा उसकी सहायक नदियों में उत्तर की ओर से आकर मिलती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो गंडक, कमला और बागमती। बिहार में वह नदियां कौन है फ्रेंड्स? बिहार में वह नदियां जो गंगा अथवा उसकी सहायक नदियों में उत्तर की ओर से आकर मिलती है, तो गंडक, कमला और बागमती है जो उत्तर की ओर से आकर मिलती है। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, बिहार में भांगिर मिट्टी मिलती है। देखिए इसका आंसर यहाँ पर झप गया है, ठीक है फ्रेंड्स।
चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं कि वह देश जिसकी सीमा बिहार से जुड़ती है। तो देखिए एकमात्र देश आपका नेपाल है जो जिसकी सीमा बिहार से जुड़ती है। भौगोलिक क्षेत्र भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का क्रम कौन सा है? तो देखिए फ्रेंड्स पहले तो बारहवां था, लेकिन तेलंगाना आने के बाद में फ्रेंड्स बिहार का स्थान क्या हो गया? तेरहवां हो गया है। बारहवां स्थान पर आपको तेलंगाना हो गया है। तो भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का कौन सा स्थान है फ्रेंड्स? तो आपका तेरहवां स्थान हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा कहाँ आयोजित की गई थी? तो अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा का आयोजन पाटलिपुत्र में किया गया था। अगला पॉइंट है, गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किसके रा, राज्य में प्राप्त हुआ था? तो गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान कनिष्क के राज्य में प्रस्तुत मिला था। देखिए फ्रेंड्स सभी प्रश्न को जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बार बार बता रहा हूँ फ्रेंड्स कि सब प्रश्न है जो बिहार में पूछे गए, बिहार के जो तमाम एग्जाम हुआ है फ्रेंड्स उसमें ये सब प्रश्न पूछा गया था, उसी का यह संग्रह है। तो आपको फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए सभी प्रश्न को आप जरूर याद कर लें, इससे कुछ ना कुछ प्रश्न आपको जरूर मिलने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया जहाँ, कहाँ? तो गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, वहीं पे बौद्ध मंदिर बनाया गया। इंडियन नेशन का प्रकाशन होता था, कहाँ से होता था? तो पटना से होता था। जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? तब बांकेपुर जेल में जगत नारायण को भेजा गया था। रामचंद्र शर्मा किस गांव के निवासी थे? तो अमहरा गांव के निवासी थे। पटना महानगरपालिका में वार्डों की संख्या कितनी है? तो संतावन है, फिफ्टी सेवन है। बिहार के जिले जिसके कुछ इलाके पश्चिम बंगाल को दे दिए गए थे, तो कौन था वो? पूर्णिया के। मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो बौद्ध मठ होता है। मूल रूप से बिहार शब्द का क्या अर्थ होता है? तो बौद्ध मठ। अगला है, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा प्राप्त हुआ था। तो ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को राज्य का दर्जा अलग अलग प्रांत का दर्जा कब प्राप्त हुआ था? तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। अगला है फ्रेंड्स कि किस नगर में सूर्य मंदिर स्थित है? तो किस ने? देवनगर में सूर्य मंदिर स्थित है। किस नगर में जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया है? तो राजगीर में। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि विश्व शांति स्तूप कहाँ है? तो राजगीर में। अगला है, रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नयाब दीवान नियुक्त किया था किसे? तो सिताब राय को। ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा रॉबर्ट क्लाइव जिसने बंगाल में द्वैत शासन लगाया था फ्रेंड्स, और उसको खत्म किसने किया था? वारेन हेस्टिंग्स ने। पिछले वाले वीडियो में एक प्रश्न का जिक्र किया था, तो वो भी याद रखिएगा फ्रेंड्स। बंगाल में द्वैत शासन स्थापना, द्वैत शासन किसने शुरू किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव ने, और उसको समाप्त किसने किया था? तो वारेन वारेन हेस्टिंग्स ने। तो यहाँ प्रश्न है फ्रेंड्स कि रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नयाब दीवान नियुक्त किया था किसे? तो सिताब राय को। अगला पॉइंट है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी, कहाँ हुई थी? तो पटना में हुई थी। अगला है, पुराना बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर झारखंड बना था? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो पुराना बिहार का आपका बयालीस पॉइंट थ्री फाइव प्रतिशत, ठीक है फ्रेंड्स, यानी बयालीस पॉइंट पैंतीस प्रतिशत लेकर के झारखंड अलग राज्य बना था। अगला पॉइंट आपका है कि बिहार का शहर वन्य जीवन सेंक्चुअरी और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है, तो पश्चिम चंपारण प्रसिद्ध है। बिहार का शहर यानी बिहार का कौन सा शहर है जो वन्य जीवन और सेंक्चुअरी और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है? तो पश्चिम चंपारण। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र यानी विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे फ्रेंड्स? तो धर्मपाल। बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है फ्रेंड्स। तो विक्रमशिला शिक्षा केंद्र या विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? धर्मपाल थे। अगला पॉइंट को देखिए, महात्मा गांधी तथा इनके सहयोगियों की 1942 में हुई धरपकड़ से बिहार में बहुत दंगे हुए। इस रेल सेवा पूर्ण रूप से ठप हो गई। इसमें उसमें अधिकतम प्रभावित जिला कौन सा था? तो पटना सबसे ज़्यादा प्रभावित जिला था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र कहाँ था? तो जगदीश जगदीशपुर था। ठीक है फ्रेंड्स, कहाँ था? जगदीशपुर, जहाँ से आपको वीर कुंवर सिंह नेतृत्व किए थे। अगला पॉइंट है कि रामविलास सिंह फॉरवर्ड ब्लॉक के एक सक्रिय सदस्य थे। बिहार के किस जिले से संबंधित थे? तो मुंगेर जिले से संबंधित थे। याद रखिएगा, रामविलास सिंह जो क्या फॉरवर्ड ब्लॉक के एक प्रसिद्ध सक्रिय सदस्य थे, वो मुंगेर से थे। 6 अगस्त 1942 को जिन दो नेताओं को हजारीबाग गिरफ्तार किया गया था वे कौन थे? तो 6 अगस्त 1942 को किसको गिरफ्तार किया गया था? तो शिव कुमार और रामानंद को गिरफ्तार किया गया था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि श्री जगत नारायण लाल की पत्नी का नाम क्या था? तो श्रीमती राम प्यारी था। बिहार की सीमा से लगने वाली भारत के राज्यों की संख्या है तो कितने हैं फ्रेंड्स? तो तीन राज्यों की संख्या है और चौथा में आपका तो देश नेपाल हो जाता है। तो पूरब में पश्चिम बंगाल लगता है फ्रेंड्स, ठीक है, और पश्चिम में उत्तर प्रदेश, दक्षिण में आपका झारखंड और उत्तर में नेपाल। तो याद रखिए फ्रेंड्स, बिहार की सीमा से लगने वाले राज्यों की संख्या टोटल कितनी है? तो तीन राज्य है और उत्तर साइड में जो नेपाल लगता है वो आपका देश है। अगला पॉइंट है, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो ये दीनबंधु मित्र के द्वारा नील दर्पण लिखा गया है। अगला पॉइंट है, बेगूसराय में चौकीदार कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का, ठीक है फ्रेंड्स, बेगूसराय में जो चौकीदार कर के विरुद्ध एक आंदोलन हुआ था वो सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था। अगला पॉइंट को देखते हैं कि गौ रक्षा के मुद्दे पर बिहार के शाहाबाद, गया एवं पटना जिले में भयानक हिंदू मुस्लिम दंगे हुए थे। कब हुए थे? तो उन्नीस सौ उनचालीस में हुए थे। गौ रक्षा के मुद्दे पर बिहार के शाहाबाद, गया और पटना में जो दंगा, भयानक दंगा हुआ था हिंदू मुस्लिम में फ्रेंड्स, वो उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। अगला पॉइंट है, बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन जिसके परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा के नए प्रांत का निर्माण हुआ का नेतृत्व किया था। किसने किया था? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने नेतृत्व किया था।
अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि बिहार में उत्पादन की दृष्टि से चावल के बाद दूसरी फसल क्या है? तो सबसे ज़्यादा चावल होता है, दूसरी फसल में आपका गेहूं होता है। अगला, आज़ादी के बाद बिहार में सिंचित क्षेत्र बढ़ा है लगभग कितना? तो आज़ादी के बाद लगभग चार गुना सिंचित क्षेत्र बना है। फिर है छोटा नागपुर में प्रारंभिक स्तर पर अर्थव्यवस्था आधारित थी, किस पे? तो वनों पर थी। हाँ फ्रेंड्स, तो अगला पॉइंट है कि बिहार बंगाल से अलग हुआ। तो बिहार बंगाल से कब हुआ? तो अलग हुआ था फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में अलग हुआ था। चलिए अगला पॉइंट है फ्रेंड्स आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का भाग अप्रभावित रहा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो कौन सा बिहार का भाग था जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अप्रभावित रहा था फ्रेंड्स? तो मुजफ्फरपुर और मुंगेर है जो अप्रभावित रहा था। अगला पॉइंट को देखते हैं। अगला पॉइंट है कि पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था। तो देखिए पाटलिपुत्र में जो चंद्रगुप्त का महल था फ्रेंड्स मुख्य रूप से लकड़ी का बना हुआ था। अगला पॉइंट है पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था, किसके द्वारा बनाया गया था फ्रेंड्स? तो शेरशाह सूरी के द्वारा पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था। अगला पॉइंट है सत्रहवीं शताब्दी में बिहार में सोने की खानें स्थित था, कहाँ? तो पटना में। अगला पॉइंट है पटना का स्थानीय समय क्या है फ्रेंड्स? भारतीय मानक समय से क्या है आगे। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत का जो मानक समय है फ्रेंड्स जो इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है, तो वहाँ के तुलना में पटना का जो है मानक समय है वो क्या है आगे है। वही पूछा जा रहा है पटना का स्थानीय समय है जो भारतीय मानक समय से क्या है आगे है। अगला पॉइंट है विगत वर्षों में बौद्ध भिक्षु बिहार में आंदोलन करते हुए नियंत्रण प्राप्त करने को गया के महाबोधि मंदिर को गए थे। ठीक है फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है आपका, अगला पॉइंट है कि बिहार का तराई प्रदेश विस्तृत है। तो बिहार का तराई प्रदेश भारत नेपाल की सीमा के समानांतर स्थित है। बिहार में पटसन उद्योग की पट्टी स्थित है कहाँ? तो पटसन उद्योग की पट्टी आपका उत्तर पश्चिमी एवं उत्तर पूर्वी बिहार के मैदान में स्थित है। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट है बिहार में औद्योगिकी वित्तीय सहायता प्रदान करने हेतु प्रमुख वित्तीय संस्था कौन है? तो बिहार राज्य वित्त निगम है। अगला पॉइंट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बिहार के कई नगरों को प्रभावित किया। बिहार के विभिन्न नगरों में विद्रोह के विस्फोट का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले कहाँ हुआ था? जगदीशपुर में, उसके बाद में पटना में, उसके बाद में रोहिणी में, उसके बाद में मुजफ्फरपुर में। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। फिर से एक बार सुने यह पॉइंट कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बिहार के कई नगरों में प्रभावित किया था। तो बिहार के विभिन्न नगरों में विद्रोह के विस्फोट का सही क्रम क्या है? तो जगदीशपुर पहला, उसके बाद पटना, उसके बाद रोहिणी, उसके बाद मुजफ्फरपुर। अगला पॉइंट है अठारह सौ तीस के दशक में पटना नगर केंद्र था। तो अठारह सौ तीस के दशक में बहावी आंदोलन का केंद्र था। अठारह सौ छियासठ से छियासी के नील खेतिहरों के बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र है, तो चंपारण और मुजफ्फरपुर में हुए थे। अगला पॉइंट आपका फ्रेंड्स के रे, रेगुलेटिंग एक्ट के प्रावधानों के अंतर्गत बिहार के लिए एक प्रांतीय सभा की स्थापना कब हुई थी? तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी। अगला है, बिहार में पहली चीनी मिल स्थापित हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो बिहार में सबसे पहले चीनी मिल आपको मरहौरा में स्थापित की गई थी। अगला है, बिहार में कृषि का स्वरूप कैसा है? तो जीवनदायी है। कैसा स्वरूप? जीवनदायी है। बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह जुड़ा था किसे? तो तीन कठिया पद्धति से जुड़ा था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि बिहार सॉरी मुंगेर का बरहियाताल, ठीक है, मुंगेर का बरहियाताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो बकासत भूमि की वापसी की मांग हेतु। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल याद रखिए फ्रेंड्स के जो मुंगेर का जो बरहिया बरही बरहियाताल था, बरहियाताल विरोध का जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था? बकासत भूमि की वापसी की मांग हेतु। अगला प्रश्न है, अगला पॉइंट है कि बिहार बंगाल से पृथक कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट दोनों याद रखिए फ्रेंड्स, उन्नीस सौ बारह में बिहार बंगाल से पृथक हुआ था, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, ये सब सभी को जरूर रट करके जाइए एग्जाम देने फ्रेंड्स, हो सकता है इससे बहुत सारा प्रश्न आपको टैली कर जाए, क्योंकि ये सब प्रश्न है जो बिहार के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि उन्नीस सौ तीस ईस्वी और उन्नीस सौ इकतीस में बरही कांग्रेस ने सफलतापूर्वक अंग्रेजी हुकूमत को किस जिले में नाकाम कर दिया था? तो गया में कर दिया था। अगला पॉइंट है भा, वह भारतीय राज्य जहां कालाजार बीमारी काफ़ी फैली हुई थी, तो कालाजार सबसे ज़्यादा आपको बिहार में फैला था फ्रेंड्स। अगला पॉइंट है आपका कि कमभरार स्थल संबंधित है, तो किसे? तो पाटलिपुत्र से है, ठीक है, कमभरार स्थल संबंधित है प्राचीन पाटलिपुत्र से। अगला पॉइंट है सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में घटना स्थित अंग्रेजों की फैक्ट्री पर अधिकार किया था, सॉरी सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में पटना स्थित अंग्रेजों की फैक्ट्री पर अधिकार किसने किया था? तो नवाब मीर कासिम ने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हुआ है कि सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में पटना में जो स्थित फैक्ट्री था उस पर अधिकार किसने किया था? तो नवाब मीर कासिम ने। अगला है चंपारण सत्याग्रह ग्रह के दौरान गांधी जी पर कहाँ मुकदमा चलाया गया था? ये भी बहुत ही टॉप मोस्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो जो चंपारण सत्याग्रह हुआ था तो उसमें गांधी जी पर जो मुकदमा चलाया गया था मोतिहारी में चलाया गया था। अगला है कि सदाकत आश्रम की स्थापना की थी, तो सदाकत आश्रम की स्थापना बिहार में आपको मजहरुल हक ने की थी। अगला पॉइंट है भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को पटना में पुलिस गोलीकांड में मरने वाले छात्रों की संख्या कितनी थी? तो सात छात्र मरे थे। अगला पॉइंट है बिहार में आज़ाद दस्ता सक्रिय रहा था रहा तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बिहार में आज़ाद दस्ता सक्रिय रहा था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स आपका कि भारत की स्वतंत्रता के बाद बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने थे फ्रेंड्स? श्री कृष्ण सिंह बने थे। उड़ीसा बिहार से पृथक कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। बिहार में बिह-, बिहपुर की घटना का संबंध है तो भारत छोड़ो आंदोलन से है। बिहार छात्र परिषद को संगठित किया गया था किसके द्वारा? तो ब्रज किशोर प्रसाद के द्वारा। बिहार शिक्षा परियोजना मुख्यतः संबंधित है तो प्राथमिक शिक्षा एवं प्रौढ़ साक्षरता से है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो बिहार शिक्षा परियोजना है वो प्राथमिक शिक्षा एवं प्रौढ़ साक्षरता से संबंधित है। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स कि मुगलों ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में एक फरमान द्वारा बंगाल, बिहार व उड़ीसा की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को कितने रुपयों में दी थी? तो कितने रुपये में दी थी फ्रेंड्स? तो आपका 26 लाख रुपयों में दी थी। कितना? तो आपका देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 26 लाख रुपयों में। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आपको लगभग 130 प्रश्न था फ्रेंड्स। तो ये सभी प्रश्न था जो बिहार के जो पिछले सालों में एग्जाम हुआ उसमें बिहार से संबंधित प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स। तो आपका फॉरेस्ट गार्ड के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक, एक वीडियो और बनाएंगे फ्रेंड्स, उसमें जो जितना और ये संग्रह है फ्रेंड्स सभी को उसका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देंगे। उसके बाद में लगातार 15 दिन तक फ्रेंड्स 15 प्रैक्टिस सेट दूंगा सिलेबस के अनुसार। तो हमारे चैनल से आप लोग बने रहे फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिया, दोस्तों में शेयर जरूर करिए फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।